Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ ऐसी spotting errors जो दिखने में तो सिंपल लगती हैं, लेकिन कभी-कभी उनको उन, वो काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाती हैं और उनको करना काफ़ी कठिन होता है। तो इस तरह की कुछ spotting errors मैं इस वीडियो क्लास में डिस्कस करूंगा। ये वीडियो क्लास SSC और Banking exams और दूसरे सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। अब देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन है, you have your own opinion on things that matter to you, so do not let anyone to change your view. इसका मतलब यह है कि आपकी कुछ विषयों पर, कुछ टॉपिक्स पर अपनी ओपिनियन हो सकती है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए किसी भी दूसरे व्यक्ति को अपनी ओपिनियन चेंज करने के लिए अलाउ मत करिए। लेट का मतलब होता है अलाउ करना या परमिट करना। तो यहाँ पर क्या गलती हो सकती है? देखिए, ये काफी अच्छी एक spotting error है और टिपिकल SSC या Banking की ये एरर है। देखिए, कुछ वर्ब्स ऐसी होती हैं जैसे लेट हुआ, मेक हुआ, उनके बाद हम बेयर इन्फिनेटिव का यूज करते हैं। बेयर इन्फिनेटिव का मतलब है कि टू प्लस बी वन ना लगाते हुए केवल we one हम लगाते हैं। जैसे हम बोलते हैं I let him go, ऐसे नहीं बोलते कि I let him to go, ठीक है। तो इसलिए लेट के बाद यहां पर, यहां पर हम टू का प्रयोग नहीं करेंगे। Let anybody change your views. देखने में ये सेंटेंस, अ, सरल लगता है, लेकिन इसको करना थोड़ा सा कठिन है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए, ये नया पैटर्न है, इस तरह के पैटर्न पर क्वेश्चंस इस समय सभी, अ, सभी एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। कि यहाँ पर एक spotting error का क्वेश्चन दिया रह-, रह-, रहता है और उसको हम चार पार्ट्स में यहाँ पर डिवाइड करके रखते हैं। और ये नो एरर वाला जो पार्ट है ये कहीं पर भी हो सकता है, फर्स्ट में भी हो सकता है, सेकंड में भी हो सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? Let anybody change your view, इसमें टू नहीं आएगा। तो ये वाला पार्ट कहां पर है? ये वाला पार्ट सेकंड में है। तो इस क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर होगा वो होगा सेकंड। तो ये है नया पैटर्न, ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। और ग्रेट वोकैबुलरी ई बुक्स, यदि आप अपनी वोकैबुलरी को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करना चाहते हैं, अपनी इंग्लिश को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करना चाहते हैं, तो ये ढाई हज़ार वर्ड्स की एक ई बुक, अ, हमने निकाली है, जिसकी नवासी हज़ार कॉपीज अभी तक सेल हो चुकी है ऑल ओवर वर्ल्ड में। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका नीचे मिल जाएगा आपको, और इसको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में आप लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ परचेज कर सकते हैं। अब देखिए, ये है second question, the corridor is complete underground and connects office locality. देखिए, यहां पर दो तरह की गलती हो सकती है। कॉरिडोर जो है ये सिंगुलर नाउन है, तो यहां पर हमने कनेक्ट्स लगाया है जो कि सही है, जो कि सही है। लेकिन यहां पर देखिए, the corridor is complete underground, underground भी एक एडजेक्टिव है, कंप्लीट भी एक एडजेक्टिव है, ठीक है। कंप्लीट भी एक एडजेक्टिव है, अंडरग्राउंड भी एक एडजेक्टिव। तो दो एडजेक्टिव को हम साथ में नहीं लगाएंगे। इस एडजेक्टिव से पहले हम इसको, इसको हम एडवर्ब में चेंज कर देंगे। The corridor is completely underground And connects office locality. तो इस तरीके से ये सेंटेंस सही हो जाएगा। आ, मतलब कॉरिडोर जो है वो पूरा का पूरा अंडरग्राउंड है, जमीन के नीचे है, ठीक है। तो कंप्लीटली अंडरग्राउंड इसको हम बोलेंगे। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कंप्लीटली अंडरग्राउंड, यानी फोर्थ इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर होगा आपका फोर्थ। तो ये कुछ इस तरह के spotting errors हैं जो देखने में सिंपल लगते हैं, लेकिन कभी-कभी उनको करना काफी कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए। देखिए, Apple is launched its iPhone 6 and iPhone 6 plus models in India. अब इस सेंटेंस को आप पढ़े हैं तो इसको, इसमें, इस सेंटेंस को किसमें लिखा जाना चाहिए, एक्टिव वॉइस में या पैसिव वॉइस में? एप्पल ने लॉन्च कर दिया है, क्या लॉन्च कर दिया है? आईफोन 6 एंड आईफोन 6 प्लस, इन मॉडल्स को इंडिया में लॉन्च कर दिया है। तो डेफिनेटली ये सेंटेंस जो है ये एक्टिव वॉइस में लिखा जाएगा। तो एक्टिव वॉइस में जब लिखा जाएगा तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे? Apple has launched, Apple is launched. अब देखिए ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, एप्पल इज लॉन्च्ड, एप्पल को लॉन्च कर दिया गया है। एप्पल इज लॉन्च्ड का मतलब है कि एप्पल को लॉन्च कर दिया गया है, जो कि गलत है। सही सेंटेंस और सही कॉन्टेक्स्ट क्या होगा? एप्पल हैज लॉन्च्ड, एप्पल ने लॉन्च किया है, एप्पल कंपनी ने लॉन्च किया है। किसको लॉन्च किया है? आईफोन 6 को और आईफोन 6 प्लस को। तो यहां पर सही आंसर होगा इसका फोर्थ, एप्पल हैज लॉन्च्ड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। Last week a NRI was caught with drugs and gold in his expensive looking bag. मतलब पिछले सप्ताह एनआरआई को पकड़ा गया। तो लास्ट वीक की चूंकि बात हो रही है तो इसमें वॉज कॉट, तो ये तो सही है, वॉज कॉट, उसको पकड़ा गया। ये भी देखिए पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन होते हैं, उसको किसी के द्वारा पकड़ा गया, वॉज कॉट। किसके साथ पकड़ा गया? ड्रग्स के साथ और गोल्ड के साथ, जो उसके एक्सपेंसिव लुकिंग बैग में थे। ठीक है, तो इसमें ये तो यहां पर सही है, लेकिन यहां पर ये आर्टिकल इसमें गलत है। एन आर आई हम बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं एन आर आई, तो एन में एक ही साउंड आ रही है, वोवेल साउंड आ रही है, इसलिए यहां पर हम, यहां पर हम एन लगाएंगे। तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर होगा आपका थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He said me that they had a fight and she rushed to the kitchen. Active voice में ये सेंटेंस लिखा हुआ है। देखिए ही इसमें सब्जेक्ट है, सैड इसमें वर्ब है और मी इसमें ऑब्जेक्ट है। लेकिन ये सेंटेंस देखिए, आपने, आप यदि तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होगा कि डायरेक्ट स्पीच क्या होता है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या होता है। ये, ये जो सेंटेंस है ये इनडायरेक्ट स्पीच में लिखा गया है। ठीक है, जब आप प्रैक्टिस करेंगे इस तरह के सेंटेंसेस की तो आपको पता पड़ जाएगा कि कौन सा सेंटेंस किस, अ, स्पीच में लिखा गया है। ये इनडायरेक्ट स्पीच में है। और इनडायरेक्ट स्पीच में जब रिपोर्टिंग वर्ब के बाद यहां पर ऑब्जेक्ट लिखा होता है तो इसको हम सैड नहीं लिखते, इसको हम टोल्ड लिखते हैं। ही टोल्ड मी। ठीक है, तो सही इसका होगा ही टोल्ड मी। तो ही टोल्ड मी वाला पार्ट कहां पर है? फर्स्ट में है, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट। तो ये रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच में ये है सब्जेक्ट और ये है ऑब्जेक्ट। ही सब्जेक्ट है, मी ऑब्जेक्ट है, सेड रिपोर्टिंग वर्ब है। तो जब रिपोर्टिंग वर्ब के बाद दिया रहता है तो इसमें हम सेड नहीं लिखते, हम लिखते हैं टोल्ड। ठीक है, तो इसमें आपका आंसर होगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम देखते हैं, this is the only reason that we have issued a public notice. ये भी एक काफी अच्छा सेंटेंस है, जैसे only reason, this is the only reason, ये, ये रीजन है। देखिए यहां पर हम दैट लगा के, दैट से देखिए इसका कोई सेंस नहीं निकल रहा। रीजन के बाद जब एक सेंटेंस दिया होता है we have issued a public notice, जैसे ये पूरा एक सेंटेंस है, तो सेंटेंस से पहले हम यहां पर हम दैट नहीं लगाते, वाई लगाते हैं। This is the only reason why we have issued a public notice. <coughs> Sorry, ठीक है, तो this is the only reason why we have issued a public notice. तो देखिए यदि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि why you have issued a public notice, तो उसके बाद आप एक रीजन बताएंगे। इसका मतलब वाई जो है वो रीजन से कहीं ना कहीं लॉजिकली कनेक्टेड है। तो this is the only reason why we have issued a public notice. तो इसमें, इसमें हम दैट नहीं लगाएंगे, इसमें हम लगाएंगे वाई। काफी अच्छा ये सेंटेंस है। अब ये सेंटेंस देखिए, WhatsApp has become an important media to connect with each other. ये भी एक काफी अच्छा सेंटेंस है। व्हाट्सअप हैज बिकम, ना व्हाट्सअप तो सिंगुलर है, ठीक है, और इसीलिए यहां पर एन लगा हुआ है। एन, एन का मतलब है कि सिंगुलर काउंटेबल नाउन की बात हो रही है। तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन के लिए हम मीडिया जो है ये प्लूरल है, ये सिंगुलर नहीं है, तो इस मीडिया को हम चेंज कर देंगे मीडियम में, ठीक है, मीडिया नहीं आएगा, मीडियम आएगा, और मीडियम यहां पर दिया है इसमें थर्ड में, तो इसलिए इसमें थर्ड आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। देखिए ये एक अच्छा सेंटेंस है, the missile can fly below the enemy radar line undetected. मतलब मिसाइल जो है वो फ्लाई कर सकती है एनिमी की, दुश्मन की राडार लाइन से नीचे, एनिमी राडार लाइन अनडिटेक्टेड, मतलब उसको पता नहीं पड़ेगा। मिसाइल इस तरीके से फ्लाई कर सकती है कि उसका, उसका, उसको डिटेक्ट कोई नहीं कर पाएगा, अनडिटेक्टेड एंड स्ट्राइक टारगेट। ये काफी अच्छा सेंटेंस है, ये बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। अब देखिए यहां पर चूंकि कैन के साथ देखिए दो वर्ब हैं, फ्लाई है एक और एक है स्ट्राइक, ठीक है, तो ये दोनों ही इस मॉडल वर्ब के साथ लगी हैं। Modal verb actually helping verb ही होती है, ठीक है, तो ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, तो एक हेल्पिंग वर्ब के साथ दो मेन वर्ब लगी हैं, क्योंकि एक चीज दो काम कर सकती है, ठीक है, मिसाइल फ्लाई भी कर सकती है, स्ट्राइक, स्ट्राइक भी कर सकती है, इसलिए एक मॉडल के साथ दो मेन वर्ब इसमें लगी हैं।
यानी ये दोनों ही वर्ब कैन के साथ जुड़ी हुई है। Can fly, can strike, missile can fly, missile can strike, ठीक है। तो कैन के साथ फ्लाई तो यहां पर सही है, लेकिन कैन के साथ स्ट्राइक्स गलत है। मॉडल के साथ हम एस नहीं लगाते हैं, तो यहां पर स्ट्राइक्स ये जो वर्ब है ये गलत है। तो इसमें आंसर क्या होगा? इसमें आंसर होगा आपका फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर होगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, turning India into a manufacturing power house. देखिए टर्निंग इंडिया, इसका मतलब ये है कि यदि हम इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस में चेंज करना चाहते हैं तो, तो टर्निंग यहां पर क्या है? टर्निंग एक जेरंड है जिसको हम बोलते हैं वर्बल नाउन। वर्बल नाउन ये सिंगुलर होती है, ठीक है। Turning India into a manufacturing power house ये सिंगुलर होती है, इसलिए यहां पर ये वर्ब में एस लगी हुई है जो कि सही है, ठीक है। Turning India into a manufacturing power house depends on removing bureaucratic sloth and, अब देखिए यहां पर देखिए एंड के साथ, एंड के पहले जो वर्ब लगी है वो क्या लगी है? रिमूविंग। तो एंड से जब हम दो पार्ट ऑफ स्पीच को जोड़ते हैं तो वो इक्वल, इक्वल होनी चाहिए। तो एंड से पहले रिमूविंग जब लगा है, वर्ब आईएनजी फॉर्म में लगी है, तो एंड के बाद भी यहां पर वर्ब आईएनजी फॉर्म में लगेगी। ये काफी अच्छा सेंटेंस है, यानी यहां पर आपको आईएनजी फॉर्म की वर्ब का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। देखिए some leave life's harbour to a splash, some glide gently into the deep. ये एक लिटरेचर का एक सेंटेंस है और इस तरह के सेंटेंसेस कभी-कभी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसमें इस तरह के सेंटेंसेस में नॉर्मली आपको प्रपोजिशंस को देखना होता है। देखिए some leave life harbour, harbour का मतलब होता है किनारा। तो इस सेंटेंस का मतलब यह है कि जब एक व्यक्ति की मौत होती है, जब एक व्यक्ति का आखिरी टाइम आता है, तो उसके बारे में ये सेंटेंस है कि कुछ अपने लाइफ को छोड़ देते हैं स्प्लैश के साथ और कुछ आसानी से ग्लाइड कर जाते हैं, डीप में चले जाते हैं। मतलब थोड़ा सा काव्यात्मक ये सेंटेंस है। तो some leave life's harbour to a splash नहीं होगा, यहां पर होगा विद ए स्प्लैश। मतलब काफी लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुशी खुशी अपना जीवन त्याग देते हैं, छोड़ देते हैं, उनको मरने का कोई दुख नहीं होता, लेकिन कुछ थोड़ा सा दुखी हो जाते हैं। इस सेंटेंस का ये मतलब है। तो यहां पर हम टू ना लगाते हुए हम लगाएंगे with. Some leave life's harbour, कुछ लोग जिंदगी का जो किनारा है, जिंदगी का जो शाम है, उसको स्प्लैश के साथ छोड़ते हैं, एक धूम धड़ाके के साथ, खुशी के साथ छोड़ते हैं। कुछ लोग दुख, दुखी मन से उसको छोड़ते हैं। ये सेंटेंस का मतलब है। तो some leave life's harbour with a splash, तो टू ए स्प्लैश ना लगाते हुए हम इसमें लगाएंगे विद अ स्प्लैश।
तो यहाँ पर आंसर होगा आपका थर्ड। क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर होगा आपका थर्ड, ठीक है। अब ये सेंटेंस देखिए, the labour reform are as more an invitation to companies as a promise to rectify everything. Labour reform की इसमें बात हो रही है और इसमें एक प्रिंसिपल होता है, एक ग्रामर का रूल होता है एज और एज। जैसे he is as good as Ram, he is, he is as intelligent as Shyam, ठीक है। तो एज और एज यहां पर वही वाला इसमें स्ट्रक्चर यूज हो रहा है। तो एज और एज के बीच में हम मोर नहीं लगाते, हम लगाते हैं मच, यानी पॉजिटिव डिग्री हम लगाते हैं एज और एज के बीच में, ठीक है। तो इसमें यहां पर आपका सही आंसर क्या होगा, फर्स्ट इसमें सही आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, the site plan which was produced was of very unsatisfactory nature. ये एक टिपिकल SSC सेंटेंस है, बहुत ही अच्छा ये सेंटेंस है। देखिए नेचर इसमें क्या है, the site plan which was produced, site plan जिसको प्रोड्यूस किया गया था, वॉज, वो कैसा था, was of very unsatisfactory nature. देखिए नेचर का मतलब यहां पर है काइंड, मतलब वो अनसेटिस्फैक्ट्री काइंड का था, अनसेटिस्फैक्ट्री टाइप का था। तो टाइप नेचर यहां पर एक नाउन हो गई, काउंटेबल नाउन, ये हो गया एडजेक्टिव, ठीक है, ये हो गया एडवर्ब, यानी इस नाउन, चूंकि ये काउंटेबल नाउन है, इससे पहले यहां पर, यहां पर आर्टिकल का होना जरूरी है, ए का होना जरूरी है यहां पर, चूंकि ये काउंटेबल नाउन है इसलिए। ये काफी अच्छा सेंटेंस है। तो इस तरीके से मैंने ये बारह सेंटेंस लिए हैं, आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और ये सीरीज मैं चला रहा हूँ, आगे भी इस तरह के वीडियो क्लासेस मैं Banking और SSC के लिए अपलोड करूंगा इस चैनल पर। तो यदि आप फर्स्ट टाइम आए हैं इस चैनल पर तो इसको सब्सक्राइब करें। और वोकेबलरी को यदि आप इंप्रूव करना चाहते हैं तो एक ढाई हज़ार वर्ड्स की एक Vocabulary E-Book हमने निकाली है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको आप वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में आप ले सकते हैं लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। हाईली यूजफुल ये बुक है। और कोई भी डाउट या क्वेरी है तो इन नंबर्स पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.